Good morning, warriors. How are you today? So, today is Tuesday and the date is 11th of May 2021. Tuesday को हिंदी में क्या बोलते हैं? ट्यूसडे को हिंदी में मंगलवार बोलते हैं। सो, आज हम अपने वर्कशीट कर रहे हैं book page number thirty one. Hindi की जो बुक है उसमें जो पेज नंबर थर्टी वन है उस पर ये वर्कशीट है और वर्कशीट है आपकी चित्र बनाओ और रंग भरो। चित्र बनाओ और रंग भरो। आप ये देख रहे हो ये किसका चित्र है? ये आधा बना हुआ चित्र है। अभी हम इसको पूरा करेंगे और फिर देखेंगे ये किसका चित्र है। आप पूरा कैसे करेंगे? आप देख रहे हो यहाँ पर स्वर लिखे हैं, है ना, अक्षर लिखे हैं। हम इन स्वरों को जोड़ेंगे और फिर अपने चित्र को पूरा करेंगे। पर स्वर को कैसे जोड़ना है उससे पहले हम लोग ओरल्स करेंगे। ओके चिल्ड्रन, मैम ने आपकी नोटबुक पे अ से अह तक लिखा है, ठीक है। आपकी मम्मा भी आपको लिख के देंगे, फिर आप ओरल्स करेंगे, ठीक है। अ से अह कैसे ओरल्स करना है आपको अच्छे से पता है कैसे बोलना है। अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, री, ए, ऐ, ओ, औ, अंग, अह। चित्र आपको पता है, अ से अनार, आ से आम, इ से इमली, ई से ईख, उ से उल्लू, ऊ से ऊन, ऋ से ऋषि, ए से एड़ी, ऐ से ऐनक, ओ से ओखली, औ से औरत, अंग से अंगूर, अह खाली। ये स्वरों का सही क्रम है, मीन्स ऐसे सीक्वेंस में स्वरों को, अक्षरों को लिखा जाता है, ठीक है। अब हम इसी सीक्वेंस के साथ अपने ज्वाइन करेंगे जो हमारी वर्कशीट है और चित्र को पूरा करेंगे, पिक्चर को कंप्लीट करेंगे। सो, देखो अभी आपको ओरल्स आ गया। अब हम उसी सीक्वेंस के साथ अपने स्वरों को जोड़ेंगे और चित्र को पूरा करेंगे। आप ब्लैक क्रेयॉन लोगे, ठीक है, क्योंकि आधा चित्र जो हमारा बना है वो ब्लैक आउटलाइन से बना है। सो हम ब्लैक क्रेयॉन लेंगे और अपने स्वरों को सीक्वेंस के साथ जोड़ेंगे और साथ साथ में ओरल्स भी करेंगे, ठीक है? ये देखो स्टार्ट हम कहाँ से करते हैं? अ से तो अ से शुरू करोगे, अ, और आप देखो आ के साथ ज्वाइन करना है हमने, आ, अब आ के बाद क्या आता है? अब देखो छोटी ई कहाँ है? ये है तो आप इसको टर्न करते हुए क बनाते हुए लेके आओगे और छोटी ई तक लेके आओगे, ठीक है? छोटी ई के बाद क्या आता है चिल्ड्रन? बड़ी ई। तो आप छोटी ई से बड़ी ई तक लेके आओगे, अपनी चित्र को पूरा करेंगे। ये हम पहुंच के बड़ी ई तक। अब उसके बाद बड़ी ई के बाद क्या आता है चिल्ड्रन? छोटा ऊ, और उसके बाद बड़ा ऊ, फिर री, फिर छोटी ए, बड़ी ऐ, छोटा ओ। अब बड़ा औ कहाँ है? ये रहा औ, अंग, और ये रहा हमारा अह। सो चिल्ड्रन, हमने अपना चित्र कंप्लीट किया, अपना पूरा अपना जो पिक्चर है वो कंप्लीट किया। अब किसकी पिक्चर बनी है, किसका चित्र बना है? यस, ये बतख है। ये किसका चित्र है? बतख का चित्र है। इंग्लिश में बतख को बोलते हैं डक। ओके, ये बतख का चित्र है। आप इसको पूरा करोगे और फिर बतख के चित्र में आप रंग भरेंगे, ठीक है? और रंग भर के मैम को अपनी वर्कशीट सेंड करेंगे।